हेलो स्टूडेंट, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। मैं आज आपको बताने वाला हूं कि दसवीं कक्षा में गणित में हमें क्या-क्या पढ़ना होता है। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे पहला जो हमें पढ़ना है संख्या पद्धति, और संख्या पद्धति के अंतर्गत एक चैप्टर है जिसका नाम है वास्तविक संख्या, ठीक है। उसके बाद हमें पढ़ना होता है बीजगणित, और बीजगणित के अंतर्गत हमें चार चैप्टर पढ़ने होते हैं। पहला चैप्टर का नाम क्या है? बहुपद। दूसरा क्या है? तो दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। तीसरा है द्विघात समीकरण, और चौथा क्या है? समांतर श्रेणी। उसके बाद हमें पढ़ना होता है ज्यामिति, और ज्यामिति के अंतर्गत हमें चार चैप्टर पढ़ने होते हैं। पहले चैप्टर का नाम है त्रिभुज, और दूसरा है पाइथागोरस प्रमेय और इसके उपयोग, तीसरा वृत्त की स्पर्श रेखा, और चौथा चैप्टर है ज्यामितीय रचनाएं अर्थात बनावट। उसके बाद हमें पढ़ना होता है नियामक ज्यामिति। इसमें एक ही चैप्टर पढ़ना होता है जिसका नाम भी क्या है? नियामक ज्यामिति, ठीक है। उसके बाद हमें पढ़ना होता है क्षेत्रमिति, और क्षेत्रमिति के अंतर्गत हमें दो चैप्टर पढ़ने होते हैं। पहला है वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल, दूसरा है आयतन और पृष्ठ क्षेत्रफल। उसके बाद हमें पढ़ना होता है त्रिकोणमिति, और त्रिकोणमिति के अंतर्गत हमें तीन चैप्टर पढ़ने होते हैं। पहले चैप्टर का नाम क्या है? त्रिकोणमितीय अनुपात। दूसरा चैप्टर है त्रिकोणमितीय तादात्म्य और कोटि पूरक कोणों की त्रिकोणमितीय निष्पत्तियां, और तीसरा चैप्टर है ऊंचाई एवं दूरी। इसके बाद हमें पढ़ना होता है सांख्यिकी और प्रायिकता। इसके अंतर्गत हमें पांच चैप्टर पढ़ने होते हैं। पांच चैप्टर पढ़ने होते हैं। पहला क्या है? संचय बारंबारता वक्र अथवा तोरण, ठीक है। दूसरा चैप्टर का नाम है माध्य, तीसरा है माध्यिका या माध्यक, और चौथा चैप्टर है बहुलक, और पांचवा चैप्टर है प्रायिकता अथवा संभाविता। यहाँ पे आकर छूट गया है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप कहाँ पढ़ सकते हैं, तो देखिए आप अगर हमारे कोचिंग सेंटर के नजदीक है तो आप यहाँ आकर के ऑल ऑफलाइन माध्यम से यहाँ पे क्लास ले सकते हैं। ऑनलाइन के माध्यम से आप हमें यूट्यूब पर हमसे जुड़ सकते हैं। यहाँ पर दोनों ही नाम से चैनल मिल जाएगा, BrightMaths के नाम से, जहाँ पे आपको केवल और केवल maths से संबंधित आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे इस चैनल पर, ठीक है। अगर इस यूट्यूब चैनल पर जाएंगे तो आपको लगभग सभी चैनल सब्जेक्ट से रिलेटेड वहाँ पे वीडियो देखने को मिलेंगे। और ये जो चैनल है BrightStudy, ये अब प्ले स्टोर पर भी उपलब्ध है। आप वहाँ पे जाकर के इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और वहाँ से भी आप क्लास ले सकते हैं। आ, इसका BrightStudy जो एप्लीकेशन है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर पसंद आया तो इसको लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।